Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम ये सर्कल टॉप बनाएंगे। इसके पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इस टॉप को बनाने के लिए हमने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है। ये हमने कॉटन लिनन फैब्रिक लिया है। अभी हम इसे ओपन करेंगे। तो हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करना है। तो ये हमारे कपड़े की लंबाई है। तो अभी हम इसको एक बार लंबाई में फोल्ड करेंगे और उसके बाद हम इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो इस तरह से हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लेना है। तो देखिए हमने फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये फोल्ड साइड है, यहाँ पर भी फोल्ड साइड है, यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पे भी ओपन साइड है। तो फोल्ड साइड से हम मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले लेंथ लेंगे। तो इसकी लेंथ हमने ली है ट्वेंटी फाइव इंच। अभी यहाँ फोल्डेड वाली साइड से हम शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अभी आर्मोल लेंगे यहीं से, तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus one inch loosening लेना है। तो मेरा चेस्ट है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus one inch की लूजिंग ले लेंगे तो वो आ जाता है टेन इंच। तो हम यहाँ पर टेन इंच पर मार्क करेंगे इस तरह से। और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हमें कट नहीं करना है, ये हमारा स्लीव्स रहेगा। तो ये हमारा ट्वेल्व इंच का है यहाँ पे और ये चेस्ट का साइज़ है। अभी यहाँ पर नेक की मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ टू इंच बैक के लिए और फ्रंट के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। उसके बाद हम राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी। अभी यहाँ पर हम फ्रंट नेक में वी शेप बनाएंगे। तो यहाँ से हाफ इंच पे मार्क करना है और डाउन टू इंच पे मार्क करना है और वी शेप ड्रॉ कर लेना है। अभी हम राउंड शेप दे देंगे यहाँ से। तो इस तरह से फ्री हैंड से हमें राउंड शेप दे देना है। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम इस राउंड शेप को कट करेंगे।
और उसके बाद हमें नेक की कटिंग करनी है तो सबसे पहले हम बैक नेक की कटिंग करेंगे। फ्रंट नेक की कटिंग हम इसे ओपन करने के बाद ही करेंगे। और यहाँ पर हमें कोई भी कटिंग नहीं करनी है। यहाँ पर हम हल्का सा शेप ड्रॉ करेंगे फिटिंग के लिए। तो हल्का सा तिरछा हमें शेप ड्रॉ करना है। इस तरह से इसकी कटिंग हमें नहीं करनी है, ये सिर्फ हम फिटिंग के लिए लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी फ्रंट नेक की कटिंग करनी है तो इसके लिए हमें इसे ओपन करके रखना है। तो इस पूरे सर्कल को हम ओपन करेंगे और उसके बाद हम फ्रंट पार्ट को अलग से फोल्ड करेंगे और बैक पार्ट को अलग से फोल्ड करेंगे इस तरह से। उसके बाद हम फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे यहाँ से। तो इस तरह से ये हमारा बैक का नेक है और ये फ्रंट का नेक है। अभी हम इसे ओपन करके रखेंगे। तो सिर्फ नेक की कटिंग ही हमें इसमें करनी है। और अभी हम नेक बनाएंगे। तो सबसे पहले हम ये वी शेप बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने फैब्रिक का पीस लिया है। तो फैब्रिक के पीस को हम उल्टा इसके ऊपर रखेंगे। हमने टॉप को सीधा रखा है और उसके ऊपर स्ट्रिप को उल्टा रखा है। अब यहाँ पर हम तीनों साइड में पिंस लगा लेंगे और उसके बाद हम इसे उल्टा करेंगे और इस वी शेप में सिलाई लगा देंगे। तो हमने वी शेप में सिलाई लगा दी है। अभी इस वी शेप के अंदर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करेंगे। ध्यान देना है कि हमारी सिलाई ना कट हो। उसके बाद यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में जो स्ट्रिप हमने अटैच की है उसे हम रॉन्ग साइड में टर्न कर लेंगे और यहाँ पर इसे चारों तरफ से, सॉरी तीनों तरफ से फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर लिया है और ये हमने वी शेप रेडी कर लिया है। अभी हम नेक बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने तिरछी पट्टी ली है, क्रॉस स्ट्रिप। तो इस पट्टी को हम एक साइड से फोल्ड करेंगे। इस तरह से फोल्ड करते हुए हम एक कॉर्नर से इसको स्टिच करना शुरू करेंगे और दूसरे कॉर्नर पर हम इसे स्टिच करेंगे और यहाँ पे भी हम इस स्ट्रिप को फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप को स्टिच कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे।
और इस स्ट्रिप को हम रॉन्ग साइड में टर्न करके डबल फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से हमने नेक को रेडी कर लिया है। बाद में यहाँ पर हम डोरी अटैच करेंगे दोनों कॉर्नर्स में। अभी इसका जो बॉटम है, मतलब जो पूरा सर्कल है, उसे हमें डबल फोल्ड करना है। पूरे सर्कल में हम इस तरह से हल्का हल्का सा डबल फोल्ड कर देंगे पूरे में। तो इस तरह से हमने इसको पूरे राउंड में डबल फोल्ड कर दिया है। अभी हम इसकी फ़िटिंग करेंगे। तो जो हमने फ़िटिंग के लिए निशान बनाया था, इसे हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। और इस पार्ट को हम इसके ऊपर रखेंगे, तो जिससे कि निशान जो है फिटिंग का ये दूसरी साइड में भी आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर ये निशान बन गया है, इसे हम डार्क कर लेंगे। और उसके बाद इसके चारों साइड में हमें पिंस लगा लेने हैं, तो जिससे कि सिलाई करेंगे तो यह हमारा हिलेगा नहीं और फिटिंग की सिलाई हमारी बराबर लगेगी। और अभी हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो सीधी साइड से ही हमें सिलाई लगानी है, जो लाइन बनाई है इसी के ऊपर। तो इस तरह से हमने दोनों साइड से फिटिंग कर ली है और नेक में ये डोरी लगा ली है। तो इस तरह से ये हमारा केप टॉप रेडी हो गया है।